Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे मोदक, जो कि हमारे गणेश जी विघ्नहर्ता को बहुत ज़्यादा पसंद है मोदक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। उसके लिए हम यहाँ पे ले लिए हैं मूंग दाल। ये मूंग दाल का पेस्ट है। मैंने मूंग दाल को 2 घंटे भिगो के उसको मिक्सी में पीस लिया था। और ये एक कटोरी में मूंग दाल में आधा कटोरी चीनी लिया है, नमक थोड़ा सा फ्लेवर को एनहेंस करने के लिए, और थोड़ा सा केसर वाला दूध, और थोड़े से बादाम टुकड़े, और ये 2 इलायची दरदरी कुटी हुई, और ये 2-3 खजूर जो कि सीडलेस आता है उसको मैं छोटा छोटा बिंदार ली हूँ, और ये थोड़े से किशमिश और थोड़ा घी, देसी घी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे हमने ले लिया है कढ़ाई। कढ़ाई पे डाला एक चम्मच भर के देसी घी। अब हमने डाल दिया अपना मूंग दाल का पेस्ट। अब इसको अच्छे से चलाएंगे, फ्लेम को कर देंगे लो। इसको बिल्कुल भी छोड़ना नहीं है, थोड़ा सा भी छोड़ देंगे तो ये चिपक जाएगा। मोदक तो आप लोग ने बहुत खाए हैं, पर इस तरह की मोदक आप सबने कभी खाए हैं क्या? मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और एक बार ट्राई भी करके देखिएगा कैसा लग रहा है। एकदम नया हटके रेसिपी है ये। अभी इसी स्टेज पे हम डाल देंगे चीनी, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मेरी वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिए। इसको लो फ्लेम में चलाते रहना है, बिल्कुल भी छोड़ना नहीं है। ये देखिए हम लोग का जो मूंग दाल का घोल था वो धीरे धीरे टाइट होते जा रहा है। अब यहाँ पे हम डाल देंगे अपनी इलायची जो दरदरी कूट के रखी थी, और बस चुटकी भरी नमक, ज़्यादा नहीं। और यहाँ पे हम जो केसर वाला दूध रखे थे उसका दूध डाल देंगे, और थोड़ा सा केसर हमको लास्ट में चाहिए, वो केसर थोड़ा सा बचा के रखेंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये हम लोग का लगभग होने में आ गया है और थोड़ा ही टाइम लगेगा, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। देखिए कोना कोना में जो चिपक रहा है वो सबको निकालते हुए अच्छे से हम इसको मिक्स करते रहेंगे।
और आज का जो हम मोदक बनाएंगे उसको भी जुगाड़ू हिसाब से बनाएंगे, देसी जुगाड़ है। अगर घर में सांचा नहीं है तो आप इस प्रकार से भी बना सकते हैं। तो वीडियो में अंत तक बने रहिए। और यहाँ पे हम लोग का मूंग दाल अच्छे से सीख चुका है। अब हम फ्लेम को कर देंगे ऑफ। हम इसको थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। और ये हम लोग का देखिए ठंडा हो चुका है। और यहाँ पे देखिए मैंने एक पॉलीथीन कट कर लिया है, बहुत बड़ा था, इसको छोटा कर लिया है मतलब, ताकि हम लोग को मोदक बनाने में सुविधा रहे। यहाँ पे हम जो मोदक में स्टफिंग भरेंगे उसके लिए ये ले लिया है खजूर और ये थोड़े से किशमिश और ये थोड़े से बादाम के टुकड़े। सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे हाथों की सहायता से। और थोड़ा सा घी लगा के हाथ में और अच्छे से इसका लोई बना लेंगे। देखिए इस तरह से। और अपना जो ड्राई फ्रूट्स का स्टफिंग है इसके अंदर डाल देंगे थोड़ा सा। ड्राई फ्रूट्स आप अपने हिसाब से मनपसंद से जैसे आपको पसंद है जो भी लेना हो आप ले सकते हैं। इसी प्रकार से हम सारे लोई बना के रेडी कर लेंगे। वो और एक ठो ऐसे ही बना के दिखा दे रही हूँ। ऐसे करके हम पूरा तैयार कर लेंगे। ये देखिए हम लोग का सारा लोई बन के रेडी है। अब हम इसको पॉलीथीन की सहायता से मोदक का शेप दे देंगे। ये देखिए ऐसे दाबते हुए ऊपर से थोड़ा सा उसका चोंच निकाल देंगे।
हम सारे मोदक तैयार कर लेंगे। आज की मेरी ये वीडियो आप सबको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। बस पॉलीथीन को थोड़ा सा ऐसे मोड़ना है जैसे कि अपना मोदक शेप अच्छे से आ जाए और हम लोग का मोदक बनके रेडी हो जाएगा। और ये देखिए हम लोग का सारा मोदक बनके रेडी है। अब हम इसको थोड़ा सा कर देते हैं डेकोरेट। यहाँ पे हम अपने जो केसर के धागे हैं सारे मोदक के ऊपर थोड़ा थोड़ा ऐड कर देंगे ताकि हम लोग के मोदक और सुंदर दिखे। आशा करती हूँ आज की मेरी ये वीडियो आप सबको अच्छी लगी होगी। Thanks for watching.